ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, रोचक जानकारी में आपका स्वागत है। अक्सर हम अपने घर में कोई भी शुभ कार्य करते हैं तो उसको vastu shastra के हिसाब से ही करते हैं, क्योंकि हमारे घर में शुभ कार्य के लिए vastu shastra एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। उसके लिए चाहे घर का मेन गेट हो या रसोई स्टोर रूम हो या फिर ड्राइंग रूम, सबकी एक फिक्स जगह होती है। vastu shastra के अनुसार पौधों की भी एक जगह फिक्स होती है। अगर आप सभी कार्य वास्तु अनुसार करते हैं वह आपके लिए लाभप्रद रहेंगे। अगर vastu shastra के अनुसार नहीं करते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ हानि हो सकती है। vastu shastra के अनुसार तो घर में कांटेदार वृक्ष नहीं लगाने चाहिए। कांटेदार पौधे लगाना घर में शुभ नहीं माना जाता है। तो ऐसे में एक क्वेश्चन हमारे मन में जरूर आता है, क्या घर में गुलाब का पौधा लगा सकते हैं? क्योंकि गुलाब के पौधे में भी कांटे होते हैं और कांटे वाले पौधे vastu shastra के अंतर्गत नहीं आते हैं कि उनको घर में लगाना चाहिए। वैसे दोस्तों, गुलाब के फूल सभी को बहुत पसंद होते हैं, गुलाब की खुशबू सभी को बहुत पसंद होती है और खिले हुए गुलाब देखने में जितने सुंदर लगते हैं उतनी ही मन में पॉजिटिविटी भी लेकर आते हैं। तो ये चीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगी कि गुलाब का पेड़ आप अपने घर में लगा सकते हैं। गुलाब का पेड़ vastu shastra के नियम के अंतर्गत नहीं आता है, तो हम vastu shastra के अनुसार घर में गुलाब का पौधा लगा सकते हैं, क्योंकि ये कांटेदार होने के बावजूद इसको शुभ माना जाता है। इसका मुख्य कारण ये है दोस्तों, ये देवी लक्ष्मी का प्रिय फूल होता है और हर शुक्रवार को लक्ष्मी जी को अर्पित किया जाता है। जो लोग लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं या देवी देवताओं को मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं, वो सभी जानते हैं कि देवी को प्रसन्न करने के लिए गुलाब का फूल चढ़ाया जाता है और अन्य शुभ कार्य में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इसको आप अपने घर में लगा सकते हैं। अगर आप अपने घर के अंदर गुलाब का पौधा लगाना चाहते हैं तो एक चीज़ का आपको ख्याल रखना होगा, वो है दोस्तों दिशा का। अगर कोई भी पौधा आप सही दिशा में लगाते हैं, सही तरीके से लगाते हैं, तो ये आपको शुभ फल देता है। इसी तरीके से दोस्तों गुलाब का पौधा आप घर में लगा सकते हैं, लेकिन अगर उसकी दिशा सही नहीं होगी तो उसकी पूरी पॉजिटिविटी आपको नहीं मिल पाएगी। गुलाब का पौधा घर में लगाने की सही दिशा है दोस्तों उत्तर या पूर्व दिशा। अगर आप गुलाब का पौधा उत्तर या पूर्व दिशा में लगाते हैं तो ये आपके लिए अत्यंत लाभकारी होता है और आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी लेकर आता है। आपने देखा होगा कुछ लोगों को अपने घर में फूल लगाना बहुत ही पसंद होता है। वो लोग गुलाब के अलग-अलग तरह की वैरायटी लगाते हैं। ऐसे में अगर वो लोग सही दिशा का ध्यान रखेंगे तो उनका घर हमेशा सकारात्मकता से भरा रहेगा, कोई नेगेटिविटी उनके घर में नहीं प्रवेश कर सकती है। इसलिए दोस्तों, gulabkapaudha लगाते वक्त दिशा का आपको बहुत अधिक ध्यान रखना है, जिससे कि उसके पूरे लाभ आपको मिल सकें। उम्मीद करती हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का अपडेट भी मिलता रहे। ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार।